हेलो एवरीवन, मैं श्वेता आपके अपने चैनल SG Varieties में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही spicy और quick snack जिसका नाम है गार्लिक पोटैटो। इसको हम आज एक नए अंदाज में प्रेजेंट करेंगे। तो चलिए recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। Recipe आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और पास में लगी हुई बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे मैं जब भी नई रेसिपीज़ डालूंगी उसका अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगा। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कटोरी मैदा और इसमें हम आधा चम्मच नमक डालेंगे, या आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच वेजिटेबल ऑयल। तो ऑयल हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मैदे में ऑयल को अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि मैदा हमारी बाइंड ना होने लगे। तो ये देखिए मैदे को हमें अच्छे से मिक्स करना है इस तरह से। तो हमारी मैदा जो है अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ये बाइंड होने लगी है। मैदा हमारी बनने लगे, हमें इतना ही ऑयल डालना है। तो जैसे ही हमारी मैदा अच्छे से मिक्स हो जाएगी, हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक टाइट डो लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने एक टाइट डो लगा लिया। इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल को अप्लाई कर देंगे इस तरह से, और इसको अब हम अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। ये देखिए हमने अच्छे से सॉफ्ट कर ली। अब इसको हम पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे। यहाँ मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और पंद्रह मिनट के लिए एक बड़े बर्तन में भिगो के रख दिया था, जिससे आलू हमारे अच्छे से साफ़ हो जाएं। और इस तरह से हम चार हिस्सों में इन आलूओं को कट कर लेंगे और फिर पानी में भिगो देंगे, जिससे हमारे आलू जो हैं लाल ना पड़े। और हम इन आलूओं को अब दो तीन पानी से और अच्छे से वॉश कर लेंगे, जिससे इसमें जो भी स्टार्च है वो निकल जाए। यहाँ मैंने एक बड़े बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रखा है। इसमें मैंने डाला एक चम्मच नमक और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर हम इसलिए डालते हैं क्योंकि इसमें हमें आलू को बॉयल करना है, यानी कि आलू को पकाना है, तो आलू हमारा बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। तो जैसे ही उबाल आने लगेगा हम इसमें आलू को डाल देंगे और इस तरह से ढक ढक कर सेवेंटी से एट्टी परसेंट हमें आलू को कुक करना है। तो हमारा लगभग आलू देखिए पक चुका है। इस तरह से हम चेक कर लेंगे और एक स्ट्रेनर में इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे। तब तक हम अपना डो भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए डो भी हमारा बहुत अच्छा रेडी हो गया है। इसको इस तरह से हम एक बार और सॉफ्ट कर लेंगे। ये देखिए, और उस डो के हम दो पार्ट कर लेंगे, जिसमें से एक पार्ट की हम इस तरह से लोई बना लेंगे, यानी इस तरह से पेड़े फॉर्म में इसको तैयार कर लेंगे गोल गोल, और इसको हम रोल कर लेंगे।
तो इस तरह से हमें बिल्कुल पतला रोल कर लेना है। मैं इसकी थिकनेस आपको दिखाती हूँ। इस तरह से हमें इसकी थिकनेस रखनी है, बहुत मोटा नहीं रखना है। और इस तरह से आप कोई भी गोल ढक्कन, आपके घर में कोई गोल कटोरी कुछ भी हो, इस तरह से हम गोल गोल इसमें कट कर लेंगे और फॉक की हेल्प से इसमें प्रिक कर लेंगे और बस इस तरह से हम गोल गोल अपनी papdi निकाल लेंगे। यहाँ मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पे रखा है क्योंकि हमें ये जो अपनी papdi है ये लो से मीडियम फ्लेम पे हमें तलनी है, क्योंकि अगर हाई फ्लेम हम रख देंगे तो हमारी जो papdi है वो अच्छी से अंदर से क्रिस्प नहीं हो पाएंगी। तो इस तरह से आप लो से मीडियम फ्लेम पे ही इसको तलें और ये papdi को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। तो papdi हमारी हो चुकी है और हम इसको अब निकाल लेते हैं इसी स्टेज पे। इस तरह से एक स्ट्रेनर पे निकाल लेंगे, इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है उसको निकाल देंगे। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी अपना रेडी कर लेंगे। तो हमारी ये दूसरा बैच भी रेडी हो गया है, इसको भी हम निकाल लेंगे। यहाँ एक पैन में हम डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल और ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि हमें इसमें गार्लिक भूनना है और गार्लिक हमारा जो है ब्राउन नहीं होना चाहिए, हल्का इसी तरह से भुनना चाहिए। और यहाँ पे मैंने गार्लिक फोर, जो छोटा वाला चम्मच होता है वो चार चम्मच डाला है, क्योंकि हमें इसमें गार्लिक अच्छे से डालना है। यहाँ मैंने डाला आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच मिक्स हर्ब। इसकी जगह आप ऑर्गेनो भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इसी स्टेज पे हमारा जो ये तड़का है वो रेडी हो गया है। और जो हमने आलू बॉयल किए थे उस पर ये हम तड़का डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें ऑयल अच्छे से होना चाहिए। और यहाँ पे हम बेकिंग ट्रे लेंगे, इस पे हम फॉयल पेपर इस तरह से लगा देंगे, क्योंकि हमें जो अपना garlic पोटैटो है बेक करना है। तो इस तरह से हम सारा इसमें डाल के इस पे सारा मसाला भी डाल देंगे। और अब हम इसके ऊपर डाल देंगे ब्रेड क्रम्स। तो सारे ब्रेड क्रम्स हम सारे आलूओं पर डाल देंगे इस तरह से। और इसको हम 200 डिग्री पे 20 मिनट्स बेक करना है। तो इस तरह से हमारा ये रेडी हो गया है और बस बेक करने के लिए हम चलते हैं। तो बीच में हम इसको निकाल के एक बार चला लेंगे और फिर से बेक करने के लिए रख देंगे। तब तक हम अपनी डिप तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिए दो चम्मच Mayonnaise और ये हम लेंगे हंग curd एक चम्मच, एक चम्मच गार्लिक का पेस्ट और दो हरी मिर्च को मैंने इस तरह से बारीक कट करके डाल दिया है। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें अब डालेंगे हम मिक्स हर्ब और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारी देखिए डिप बनके रेडी हो गई है। तो तब तक हम अपने आलू भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आलू भी हमारे अच्छे से बेक हो चुके हैं। तो चलिए अब इन सब चीज़ों की प्लेटिंग कर लेते हैं।